नमस्कार दोस्तों, पहला सवाल आता है कि पैसा कैसे कमाएं, how to earn money. और जब आप किसी बिजनेस में या सर्विस से कैसे भी पैसा कमा लेते हैं तो दूसरा सवाल आता है कि बचत कैसे करें, या फिर तीसरा सवाल आता है कि अमीर कैसे बने, और चौथा सवाल आता है कि ज्यादा से ज्यादा बचत कैसे करें। आइए आज इसी वीडियो में अपन इसी विषय पर चर्चा करते हैं। चाहे आप सर्विस करते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट सर्विस करते हैं, चाहे आप हार्डवेयर का बिजनेस करते हैं, चाहे आप सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर का बिजनेस करते हैं, चाहे आप ऑनलाइन का बिजनेस करते हैं या ऑफलाइन कोई वर्क करते हैं, सब में एक ही बात आती है, अर्निंग यानी आमदनी। यदि आपके आमदनी है तो खर्चों को सीमित कीजिएगा। आमदनी बढ़ने पर अपने खर्चों को मत बढ़ाइएगा। यदि आपकी अर्निंग बढ़ जाती है, मान लीजिए आप पहली साल सर्विस में या बिजनेस में पच्चीस हजार रुपये महीने के कमाते हैं, तो दूसरी साल आपका निश्चित रूप से पैंतीस से चालीस हजार रुपये महीने की कमाई होनी श्योर होती है, क्योंकि आपका बिजनेस बढ़ेगा। जब बिजनेस ग्रो करता है तो अर्निंग भी बढ़ती है, आमदनी बढ़ती है। मगर पच्चीस हजार रुपये की आमदनी में आपका घर चल रहा था, तो अब मैं कहना, कहना चाहूंगा यदि चालीस हजार रुपये पर मंथ आपको दूसरी साल मिलने लग गए, इसका मतलब ये नहीं है कि पिछले साल वाले जो आपके खर्चे हैं उनको आप बढ़ा देंगे। मैं कहना चाहूंगा यदि आप फाइनेंशियली फ्रीडम होना चाहते हैं, निश्चित रूप से आप अमीर बनना चाहते हैं, तो आपको इन टिप्स को फॉलो करना चाहिए। आपको अपने खर्चे हैं वो वहीं रखने चाहिए, उन खर्चों में कटौती कर सकते हैं आप, बढ़ोतरी मत कीजिए। जब तक आप खर्चों में कटौती नहीं करेंगे तब तक आप अमीर नहीं बन सकते। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा कि छोटी रकम से बचत करना शुरू कीजिए। कुछ लोग कहते हैं कि छोटी रकम से बचत कैसे हो सकती है, कितनी बड़ी हो सकती है, अमीर कैसे बन सकते हैं। अरे भाई बन सकते हो। देखिए, आज के दो रुपए कमाए हुए, ध्यान से सुनिए, आज के दो रुपए कमाए हुए आप बारह परसेंट इंटरेस्ट से यदि जोड़ते हैं तो आने वाले सौ साल में वो बीस लाख अड़तालीस रुपए होते हैं, केवल एक दिन के दो रुपए बचाए हुए। तो जब इतने रुपए बन सकते हैं तो आप क्यों नहीं छोटी-छोटी बचत करना शुरू कीजिए।
और छोटी छोटी बचत जो आपके बच्चों के सेविंग अकाउंट में आप डाल सकते हैं, आपकी मिसेज के सेविंग अकाउंट में डाल सकते हैं, आप एफडी करवा सकते हैं, आप कोई बॉन्ड खरीद सकते हैं, आप कोई इक्विटी खरीद के पैसा बचा सकते हैं। ये छोटी छोटी बचत आपको करोड़पति बनाने में बहुत ज्यादा समय नहीं लेंगे। और कोई भी इन्वेस्टमेंट आप करते हैं, मैं कहना चाहूंगा उसका टाइम होराइजन पहले से तय कर लीजिए। जिन लोगों ने अपने टाइम होराइजन और टारगेट फिक्स नहीं किए हैं, ध्यान से सुनिए बात को, दो चीज आपको तय करनी है। मान लीजिए आपके पास दस हजार रुपए हैं, तो दस हजार रुपए आपके पास ये कितने समय के लिए आप इनको इन्वेस्ट कर रहे हैं, पहला आपको ये निश्चित करना है कि इनको अपन कितने समय के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। पहला आपको ये देखना पड़ता है, क्योंकि शॉर्ट टाइम में आप यदि इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको प्रॉफिट कम मिलेगा, लॉन्ग टर्म में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ज्यादा मिलेगा, और, और भी ज्यादा लॉन्ग टर्म में, यानी शॉर्ट टर्म किसको बोलते हैं, शॉर्ट टर्म बोलते हैं तीन से छह महीने के टाइम को शॉर्ट टाइम, शॉर्ट टर्म बोलते हैं, और छह महीने से तीन साल के टाइम को लॉन्ग टर्म बोला जाता है। और उससे भी ज्यादा लॉन्ग टर्म आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो होता है पंद्रह से बीस वर्ष का टाइम। अब बात आती है, एक बार मैंने ऐसे ही एक वीडियो में कहा था, तो उसके, उसमें एक कमेंट आया था कि सर पंद्रह बीस साल बाद में हम तो मर ही जाएंगे। अरे भाई मर जाएंगे ऐसा क्यों सोचते हो, नेगेटिव थॉट। देखिए मैं हमेशा हर वीडियो में कहता हूं कि पॉजिटिव थॉट से सोचिए, नेगेटिव थॉट से आप किसी भी नकारात्मक क्वेश्चन आप कितने भी कर सकते हैं। यदि आप पॉजिटिव थॉट रखते हैं तो आप करोड़पति बन सकते हैं, नेगेटिव थॉट, थॉट वाला आदमी करोड़पति नहीं बन सकता, वो धीरे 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 डिक्रीज होता जाता है। और अपने खर्चों की एक डायरी जरूर रखिएगा, जो भी आप खर्चे करते हैं, आजकल तो मोबाइल का जमाना है, ऑनलाइन का जमाना है, आप कैसे भी मैनेज कर सकते हैं। क्या क्या खर्चे हैं आपको, मुख्य मुख्य खर्चे आपको जोड़ने होते हैं। साल में आपका कितना खर्चा होता है, महीने में आपका कितना खर्चा होता है, उनका एवरेज निकाल के जोड़ सकते हैं आप। और खर्चों की कोई बहुत ज्यादा लिस्ट नहीं होती है, एक ही खर्चे की लिस्ट में आप मिसलेनियस एक्सपेंसेस डाल दीजिए, वो एक हेड हो गया, क्लोथिंग के खर्चे हो, एक हो गया, फूड एंड ग्रेन का एक हो गया, बच्चों की पढ़ाई का एक हो गया, और जैसे भी आपके खर्चे होते हैं, मेडिकल एड का एक हेड हो गया, ऐसे आपके पंद्रह बीस तीस हेड होंगे, उनके अलग अलग आप एवरेज एक साल का निकाल लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि इतने हेड हैं और इनमें पैसा आता है। देखिए दोस्तों, जब तक आपका पैसा कहां से आता है और कहां जाता है यह आप निर्णय नहीं करते हैं, तब तक आप अच्छा पैसे वाले नहीं बन सकते, फाइनेंशियली फ्रीडम आप महसूस नहीं कर पाएंगे। वीडियो पसंद आता है लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा, और मेरी channel SN Sharma motivational speaker को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले बहुत से वीडियोज से आप वंचित नहीं रह जाएं, इसलिए बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन फ्री में मिले। नमस्कार।